Principle of priority, हमने ये देखा कि जब हम किसी स्पीशीज़ को एक नाम दे देते हैं और वो नाम पब्लिश हो जाता है तो उसके बाद वो नाम हम किसी दूसरी स्पीशीज़ को नहीं दे सकते। तो ऐसा नाम जो कि एक दफ़ा यूज़ हो चुका हो वो किसी दूसरे टैक्सा के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसको प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी कहते हैं। अब ये प्रायोरिटी कब स्टार्ट होती है? प्रायोरिटी उस वक्त स्टार्ट होती है जब के नाम पब्लिश हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, अगर दो नाम पब्लिश हो चुके हैं, एक नाम पहले पब्लिश हुआ एक स्पीशीज़ के लिए, एक नाम कुछ सालों के बाद पब्लिश हुआ, तो पहला नाम अगर वैलिड है, उसकी प्रॉपर डिस्क्रिप्शन मौजूद है, तो फिर पहला नाम जो है प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी के मुताबिक वैलिड नेम कहलाएगा। जो सेकंड नेम है उसको हम कंजर्व करेंगे। अब हम एक एग्जाम्पल देखते हैं, लेपर्ड शार्क, जिसका साइंटिफिक नेम ट्राइएकिस कैलिफोर्निया है। इसको ये नाम 1851 के अंदर एक ब्रिटिश ज़ूलॉजिस्ट था जिसका नाम एडवर्ड ग्रे था, इसने दिया 1851 के अंदर। उसके बाद ये जो नाम दिया गया, ये पता चला कि नाम देते वक्त इस स्पेसिमेन की जो डिस्क्रिप्शन थी वो प्रॉपर तरीके से नहीं की गई। प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी के मुताबिक अगर किसी नाम देने के बाद किसी स्पीशीज को जब हम एक नाम दे देते हैं, उस स्पेसिमेन की प्रॉपर डिस्क्रिप्शन ना दी जाए तो ऐसे स्पेसिमेन की वैल्यू नहीं रहती। लिहाजा 1854 विलियम ओवेली, इसने इसका एक और नाम दिया मस्टिलस फिलस। ये मस्टिलस फिलस भी लेपर्ड शार्क के लिए दिया गया। ये एक वैलिड नाम था। इसके एक साल के बाद 1955 के अंदर सेम स्पीशीज के लिए एक और नाम दिया गया जो कि सी एफ जी आर ने दिया। इसके मुताबिक इसने इसका साइंटिफिक नेम ट्राइएकिस सेमी फेसिएटा रखा। अब हुआ ये कि जो पहला नाम था, क्योंकि वो नाम तो इस वजह से इनवैलिड हो गया क्योंकि उस वक्त डिस्क्रिप्शन नहीं दी गई थी। जो सेकंड नाम दिया गया मस्टिलस फिलस, इसको जब डॉक्यूमेंट किया गया तो उस वक्त डेट को प्रॉपर तरीके से नहीं देखा गया, जिसकी वजह से जो ट्राइएकिस सेमी फेसिएटा जो नाम था इसको ज़्यादा यूज़ किया जाता रहा और एक लंबे अरसे तक जो पहला नाम था मस्टिलस फिलस, इसका इस्तेमाल नहीं हुआ, क्योंकि हमने ये देखा था कि अगर एक नाम एक लंबे अरसे तक इस्तेमाल ना हो, चाहे वो वैलिड भी हो, तो ऐसा नाम नोमन ऑब्लिटम कहलाता है। तो प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी के मुताबिक जो मस्टिलस फिलस, क्योंकि आल्दो के ये नाम वैलिड था लेकिन एक लंबे अरसे तक इसका इस्तेमाल नहीं हुआ, इस वजह से ये नोमन ऑब्लिटम बन गया। जबकि जो ट्राइएकस सेमी फेसिएटा था ये नोमन प्रोटेक्टम बन गया। नोमन प्रोटेक्टम अवेलेबल नेम होता है। ऐसा किस वजह से हुआ? क्योंकि डेट को प्रॉपर तरीके से रिकॉर्ड नहीं किया गया। इसी तरीके से अगर हम एक और एग्जाम्पल देखें तो 1855 के अंदर जॉन एडवर्ड ग्रे ने प्रोगहॉर्न का साइंटिफिक नेम रखा और इसने जो इसका साइंटिफिक नेम रखा इसको एंटीलोकार्पा एंटीफ्लेक्सा कहते हैं। इसने पेयर ऑफ हॉर्न की बेस के ऊपर ये नाम रखा, लेकिन बाद में ये पता चला कि 1815 के अंदर जॉर्ज ऑर्डिन ने इसका पहले से नाम रखा हुआ था और इसका जो पहला नाम था वो एंटीलोकार्पा अमेरिकाना था। अब क्योंकि जो पहले नाम रखा गया 1815 के अंदर वो एक वैलिड नाम था, इस वजह से प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी के मुताबिक हम उस नाम को प्रायोरिटी देते हैं, उस नेम को कंसिडर करते हैं जो पहले पब्लिश हुआ हो। तो क्योंकि एंटीलोकार्पा अमेरिकाना जो है ये 1815 के अंदर पब्लिश हुआ तो ये वैलिड नेम कहलाएगा और इसको प्रायोरिटी दी जाएगी। लिहाजा जो पहला नाम था एंटीलोकार्पा एंटीफ्लेक्सा उसकी बजाय एंटीलोकार्पा अमेरिकाना जो है इसको प्रायोरिटी मिली। इसी तरीके से अगर हम एक और एग्जाम्पल देखें तो 1856 के अंदर जोहान जैकब इसने ईल की एक नई स्पीशीज के लिए साइंटिफिक नेम रखा जो कि लेप्टोसेफेलस ब्रेवी रोस्ट्रिस था। बाद में यह मालूम हुआ 1893 के अंदर यही सेम नेम एक यूरोपियन ईल के लिए रखा गया, जिसके बारे में यह पता चला कि इस यूरोपियन ईल का पहले से साइंटिफिक नेम रखा जा चुका था और इसका जो साइंटिफिक नेम था कार्ल लीनियस ने 1758 के अंदर रखा और वो मुरेना एंगुला था। क्योंकि मुरेना एंगुला यूरोपियन ईल के लिए पहले रखा गया, लिहाजा ये ओल्ड नेम है और वैलिड नेम है। लिहाजा जो नाम लेप्टोसेफेलस ब्रेविरोस्ट्रिस जो है यूरोपियन ईल के लिए रखा गया वो इनवैलिड हो गया। जो बाद में पता चला था कि एक नाम इसका पहले से मौजूद है तो जो ओल्ड वन है उसको रिटेन रखा गया। तो इस मॉड्यूल के अंदर हमने देखा कि जब हम किसी भी स्पीशीज़ के लिए एक नाम रख देते हैं और बाद में हमें मालूम होता है कि इस स्पीशीज़ का पहले से एक नाम मौजूद है और ये जो ओल्ड नेम है ये वैलिड भी हो, यानी जब ये रखा गया हो तो स्पीशीज़ की बाकायदा डिस्क्रिप्शन लिखी गई हो, तो ऐसा नाम वैलिड नाम कहलाता है और इसको कंसिडर किया जाता है, इसको रिटेन किया जाता है। जो पुराना नाम होता है उसको रिटेन किया जाता है और जो नया नाम होता है वो कंजर्व हो जाता है।